केक बनाने का बराहे मन था तो मैं क्या की फटाफट से कीचन में आई और कुकर उठाए बाहर से समान भी लाने की जरूरत नहीं परी बस सिंपल सी मैंने केक बनाना शुरू कर दी सबसे पहले मैंने कुकर में नमक डाला यह नमक रेट रिट साब को दिख रहा होगा क्योंकि इसे पहले भी केक बनाने में मैंने यूच किया था और कंटीनर में रख दिया था अगर आपके पास से स्टेंड नहीं है तो इस तरीके की कोई कटोरी या धाकन कुकर में नीचे र खेंगे और पांच से छे मिनाटी से गर्म होने देंगे तब तक इधर मैं बाकी के काम कर लेती हूँ केक बनाने के लिए केक्टिंग या कोई कटोड़ी भी ले सकते हैं आप इसमें मैंने थोरा सा वैल डाल कर चारो तरफ अच्छे से ग्रीश कर लिया है यहां पर कोई यह सम आटा या मैदा लेकर इसे डस कर दे और एक्स्ट्रा जो बचे उसके बाहर निकाल दे यहां पर अब हम बैटर तयार करेंगे एक कप मैंने चीनी लिया है और एक कप गुन गुना दूद यह लो टमपरेचर का दूद है दूद ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए चीनी और दूद को विषकर के मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आपके पास विषकर नहीं है तो जिससे हम लोग मेगी खाते हैं उस फोग से आप मिक्स कर सकते हैं तो चीनी को दूद में मिक्स होने तक फेटेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो चमच कॉफी मैंने लिया है renscape कॉफी आप इसका 10 वाला packet भी आता है उसको भी इषय कर सकते हैं दो चमच कॉफी डाल कर अच्छछ से mix करेंगे जब तक कॉफी दूद में गुल मिलना जाए दूद और कॉफी को अच्छ ह से mix होने के बाद इसमें डालेंगे मैदा जिस कप से मैं चीनी ली थी उसका double मैं मैदा ली हूँ तो बरतन थोरा छोटा है इसलिए थोरा थोरा डाल कर मैं मिक्स करूंगी आप बैटर बनाने के लिए बरतन थोरा बाड़ा लीजिएगा ताकि मिक्स करने में आसानी हो तो मैं इसमें एक तिहाई कप डाल कर मिक्स कर रहे हूँ बाकी के धीरे धीरे डाल कर मैं mix करूंगी यह जब mix हो गया तो थोड़ा मैदा और डाला मैणे इसके अंदर और अभी कुछ बाकी है तो इसे भी थोड़ा mix करने के बाद बाकी के सभी माइदार ढाल कर mix करूंगी आपको ना mix mix करते जाना है एक भी लम से अगोटलिया इसके अंदर नहीं होनी चाहिए बाकी बचे सभी माइदे को ढाल कर हम यहाँ पर mix mix करते जाएंगे बैटर थोड़ा थीक लग रहा था तो मैंने यहाँ पर 2-3 चमचध दूद और डालकर mix किया बैटर हमारे ज्यादा थीक नहीं होनी चाहिए और नहीं ज्यादा पतली होनी चाहिए मेडियम कंसिस्टेंसी कर find better चाहिए चीनी के साथ एक कप दूद लिया था मैंने और फीर दो चमच डाला था लाश्ट में दो चमच और डाल कर मिक्स करूंगी अब यहाँ पर हमारा बैटर तयार हो चुका है इसका कंसिस्टेंसी आप सही से देख लीजिएगा ये ना ही ज़्यादा थीक और ना ही ज़्यादा पतली भी है मेडियम कंसिस्टेंसी का बैटर है ये लाश्ट में एक छोटी चमच ब्रेकिंग पाउडर डाला है मैंने ध्यान रहे कि ब्रेकिंग पाउडर हमने सबसे लाश्ट में डाली है और दो चमच दूज डाल कर थोड़ा और मिक्स कर लेते हैं अब हमें बैटर को कोई रेष्ट के लिए नहीं छोड़ना होगा फोरण तयार की हुई कटोड़ी या पतीला में बैटर को डालना होगा यहाँ पर मैंने पूरे बैटर को इसके अंदर डाल दिया है थोरा सा आप इस तरह से इसे थपथपा दे और इधर कूकर भी 5-6 मिनिट में अच्छे से गर्म हो चुका है अब हम तयार किया बैटर को सवधानी से कूकर में डाल देंगे अब कूकर को ढखन लगा कर 35-40 मिनिट के लिए कूक करना है फ्लेम को लोर टू मेडियम ही रखेंगे 20-25 मिनिट बाद मैंने कूकर का ढखन हटाया और नाइफ डाल कर चेक किया तो अभी ये सही से ब्रेक नहीं हुआ था वापस मैंने कूकर को बंद करके 15-20 मिनिट के लिए कूक किया और अब यहाँ पर मैंने केक को फाइनली 35-40 मिनिट के लिए कूक किया अब यहाँ पर मैं इसके अंदर knife डाल कर चिक करूंगी तो यहाँ पर अब यह finally break हो चुका है कुछ समय के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दे कुछ समय के बाद आप देखेंगे कि cake ठंडा हो चुका है एक knife के मदद से cake को किनारे किनारे से छुड़ा लेंगे एक plate से cake को ढखक कर पल्डी करके हाथों से थप थपा देना है cake असानी से plate में आ जाएगा cake देखकर आपका मन खूस हो जाएगा हमें ना ही बाहर से समान लाने के जरूरत परी और ना ही घंटों तक मेहनत करनी परी जिसने कभी cake नहीं बनाई होगी वो भी इस cake को बना कर तयार कर सकती है बेटर पेपर को cake से अलग करूंगे और चलिए आप cake को कट करके दिखाती हूं आप जिस सेव में कटना पसंद करते हो उस सेव में कट करके अपने परिवार और बच्चों को खिला करके मन खुस कर सकते हैं वीडियो को मैं यही पर एंड करती हूं जल्द मिलूंगी अगली वीडियो में आज की ये cake के recipe कैसी लगी मुझे जरूर बताएं और हाँ वीडियो अच्छे लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा